ओ भाई साहब, चार चार बार सौ करोड़ पार। ये है पहले पैन इंडिया सुपरस्टार prabhas, जो अब लेकर के आए हैं salaar, और salaar ने रच दिया इतिहास। जी हाँ, हिस्ट्री क्रिएटेड। इस साल हमने कई सारी बड़ी बड़ी मूवीज देखी, सौ सौ करोड़ की ओपनिंग लेने वाली मूवी देखी, लेकिन ओपनिंग में ओपनिंग salaar की ओपनिंग सबको पीछे छोड़ करके बना दिया record. All time ever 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 third सबसे बड़ी ओपनिंग लेने वाली मूवी prabhas के नाम की बोला तो वो सेकंड सबसे बड़ी ओपनिंग लेने वाली मूवी। जी हाँ गाइस, स्वागत है आप लोगों का salaar के डे वन के ऑफिशियल कलेक्शन एपिसोड बोले तो इसकी ओपनिंग के ऑफिशियल कलेक्शन वीडियो में। तो आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं कितना रहा वर्ल्ड वाइड कलेक्शन पहले दिन का salaar का, बात करेंगे ऑल इंडिया कलेक्शन क्या किया, नेट में क्या रहा, और साथ ही साथ हम देखेंगे हिंदी में क्या किया इसने। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको तुरंत मिल जाया करे, और वीडियो पसंद आने पर लाइक शेयर भी कर दें। तो करते हैं वीडियो को शुभारंभ। भाई साहब, कुल मिलाकर के salaar जो है prabhas की इतिहास रच चुकी है। prabhas की मूवीज की बात करें तो ये prabhas की सेकंड सबसे बड़ी ओपनिंग लेने वाली मूवी बन गई है। पहले पर बाहुबली टू बैठी हुई है। और अगर all time Indian cinema history की बात करें तो prabhas की salaar तीसरी सबसे बड़ी मूवी बन गई है ऑल टाइम की। पहले पर है ट्रिपल आर 228 करोड़ की ओपनिंग लेने वाली, दूसरे पर है बाहुबली दो जिसने ली थी 212 करोड़ की ओपनिंग, और अब आ चुकी है तीसरे पर salaar. जी हाँ, इसने लियो का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, एक सौ पैंसठ करोड़ के पार जाकर के खड़ी हुई है। हमने पिछले वीडियो में बात की थी, आप पिछला वीडियो अभी जाकर के देख लीजिए, उसमें एक सौ सत्तर करोड़ से एक सौ अस्सी करोड़ के बीच की मैंने बात की थी, और वही मेकर्स की तरफ से पोस्टर भी आया है। मेकर्स ने पोस्टर जारी किया है एक सौ अठहत्तर दशमलव सात करोड़ या one hundred seventy eight point nine crore की ओपनिंग ली है इसने, और इतना पोस्टर जारी किया है इसके मेकर्स ने, बोले तो होम्बाले फिल्म्स ने। तो मेकर्स के दिए आंकड़े का हम हिसाब किताब करते हैं। सबसे पहले हिंदी का देखते हैं। तो हिंदी में जब इसने पाँच छः करोड़ की एडवांस बुकिंग की थी तो लोग एकदम से चौंक गए थे और लोगों को लगा ये मूवी एकदम से एवरेज कलेक्शन कर पाएगी हिंदी में, क्योंकि लियो ने दस करोड़ की एडवांस ली थी और उसके बाद वो इसका डबल महज बीस करोड़ की ओपनिंग ले पाई थी। तो इससे हम बाहुबली के जी एफ जैसी उम्मीद नहीं कर रहे थे, लेकिन इसने अपने एडवांस से तीन गुने जाकर के जब पंद्रह करोड़ पचहत्तर लाख की हिंदी में ओपनिंग ले ली तो लोगों की नजरें खुली कि भाई ये मूवी कुछ स्पेशल कर सकती है। तो हिंदी से इसने कुल पंद्रह करोड़ पचहत्तर लाख की ओपनिंग ली। और अगर इसके हम अदर लैंग्वेज की बात करें, हालांकि अदर लैंग्वेज में मेकर्स ने नहीं कुछ बताया है, लेकिन हमारे पास जो डेटा है उसके हिसाब से देखें तो तेलुगु में इसने उनहत्तर दशमलव पाँच जीरो करोड़, बोले तो उनहत्तर करोड़ पचास लाख रुपए, मलयालम से इसने three point five five crore, Tamil से इसने three point seven five crore, और कन्नड़ से हालांकि इसने कम कमाई की नब्बे लाख ही, जबकि हमारे prashanthneel साहब कन्नड़ से ही आते हैं, लेकिन यह एक अलग बात है। कुल मिलाकर के इसका जो नेट कलेक्शन बैठ रहा है इंडिया से ऑल लैंग्वेज का, वो तिरानवे करोड़ पैंतालीस लाख का हो रहा है।
और इसका ग्रॉस अगर हम देखें तो 115 crore all language all India से बनता है। तो अगर इसमें हम ओवरसीज का कलेक्शन भी मिला दें, एज बॉक्स ऑफिस इंडिया ने जो ओवरसीज का कलेक्शन बताया है लगभग 60 करोड़, 115 में अगर हम 60 करोड़ मिला दें तो लगभग 175 करोड़ बन जाता है एज बॉक्स ऑफिस इंडिया। और मेकर्स ने कितना दिया, 178 करोड़ नब्बे लाख रुपए। तो ये फेयर एनफ है, इसमें कोई गड़बड़ नहीं है, ये बिल्कुल सही आंकड़ा है। तो गाइज 178 करोड़ 90 लाख रुपए इसका वर्ल्ड वाइड कलेक्शन है जो फेयर एनफ है। यानी कि इसका एक और मतलब है कि ये सिर्फ इंडिया में ही नहीं, अब एक ग्लोबली धूम मचा रही है। यानी हमारे prabhas भैया अब पैन इंडिया सुपरस्टार से ऊपर उठ करके ऑल वर्ल्ड सुपरस्टार बन चुके हैं। लेकिन भाई अभी भी यहाँ पर कुछ लोग कह रहे हैं कि डे वन की ओपनिंग से कुछ नहीं होता, क्योंकि डे वन की ओपनिंग तो साहो ने भी ली थी, डे वन की एक बड़ी ओपनिंग तो आदि पुरुष ने भी ली थी। फिर आदि पुरुष का क्या हुआ था, ढेर हो गई थी 450 करोड़। तो अगर इसके सेकंड डे का कलेक्शन इसके फर्स्ट डे से ज्यादा होता है, बोले तो 15 करोड़ से ज्यादा का होता है, तो ये सेकंड डे भी समझ लीजिए कि 100 करोड़ से ज्यादा का ये वर्ल्ड वाइड कलेक्शन करने वाली है। हिंदी वर्जन में इसके साथ कुछ अलग ही घट रहा है। आप देखिए कि एडवांस बुकिंग कम हो रही है और लोग ज्यादा इसको देखने जा रहे हैं। इसका मतलब है कि वॉकिंग ऑडियंस यहाँ पर ज्यादा जा रही है। इस हिसाब से देखा जाए तो ये दो दिन में पौने तीन सौ करोड़ के लगभग कलेक्शन कर रही है और ग्लोबली इसको एक क्रिसमस जैसा वीकेंड मिल रहा है। तो भाई ये मुझे लगता है कि अपने बजट का जो इसका 400 करोड़ के लगभग है, तो कितना आप पाँच दिन के लगभग ये अपने बजट का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन इकट्ठा कर लेगी। यानी कुल मिलाकर के prabhas की salaar पर अब शक करने की कोई गुंजाइश नहीं है। तो अभी के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।